Hello friends, welcome to your own channel Dailystock. तो यहाँ पर ओरिएंट एब्रेसिव्स के Q3 के नंबर्स आ चुके हैं, जिसमें हम आपको बताएंगे कंपनी ने क्वार्टरली और ईयरली बेसिस पे कैसा परफॉर्म किया है और आपको इस शेयर में निवेश करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, साथ ही में हिट the bell icon. तो सबसे पहले अगर हम देखें revenue quarter on quarter basis पे, तो यहाँ पर 34% का फॉल है। मतलब पिछले क्वार्टर से कंपेयर करें तो इस क्वार्टर में कंपनी, कंपनी ने 34% की, मतलब इस क्वार्टर में रेवेन्यू के 34% की गिरावट देखी है और ओवरऑल 47 करोड़ का रेवेन्यू इस क्वार्टर में कंपनी ने किया है। नेट प्रॉफिट की बात करें तो 26% की गिरावट है पिछले क्वार्टर के कंपेरिजन में और 1.04 करोड़ का नेट प्रॉफिट कंपनी ने किया है। अगर हम ईयर ऑन ईयर बेसिस की बात करें तो रेवेन्यू में 46% की गिरावट है, मतलब पिछले दिसंबर के क्वार्टर से ये दिसंबर का क्वार्टर कंपेयर करें तो 46% का डाउनफॉल, और नेट प्रॉफिट की बात करें तो वहां पर 75% की गिरावट है। तो कंपनी के रिजल्ट्स, मतलब आप रेवेन्यू ले लीजिए या नेट प्रॉफिट, दोनों ही काफ़ी, अ, बुरे आए हैं कंपनी के, तो बैड रिजल्ट्स आए हैं कंपनी के। अब यहाँ पर 5 ईयर हाई की बात करें तो 67.40 है, बट करंटली 37.45 पे ट्रेड कर रहा है और आज ये 3.03% अप था। लेकिन जैसे कि, अ, कंपनी के रिजल्ट्स काफ़ी बेकार आए हैं, अच्छे नहीं आए हैं, तो यहाँ पर आपको डाउनफॉल देखने को मिल सकता है। तो अगर आपने, अ, इसमें निवेश करने का सोचा है तो आपको उसे अवॉइड करना चाहिए। I hope कि आपको ओरिएंट एब्रेसिव्स के Q3 के नंबर समझ में आ गए होंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो please like and share and subscribe our channel, और इफ आपको कोई भी डाउट है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you.